दोस्तों, हम सभी अपने अलमारी को बहुत ही अच्छे से सुंदर दिखने के लिए बहुत ही टिप्स अपनाते हैं, लेकिन फिर भी अलमारी बहुत ही अच्छे से नहीं दिखती है। अंदर हम साड़ियों को कुछ इस तरीके से रखते हैं या फिर फोल्ड करके रखते हैं, और जब हम हैंगर में लगा करके रखते हैं तो ऐसे डायरेक्टली हैंगर में हम लगा देते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्पेस लेता है। यहाँ बीच में हैंगर लगा देते हैं और इसे टांग देते हैं। इससे बहुत ही ज़्यादा स्पेस लेता है अलमारी में और बाकी जगह बच ही नहीं पाता है। तो कम जगह में ज़्यादा कपड़ों को रखने के लिए, कम जगह में ज़्यादा साड़ियों को रखने के लिए आज हम आपको ऐसी टिप्स बताएंगे जिसका उपयोग करके आप कम जगहों में बहुत ही सारी साड़ियाँ आसानी से रख पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिया दुबे आप सभी का आपके अपने YouTube channel UP ki Rasoi में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको साड़ी फोल्ड करना बताएंगे और, और साड़ी को अच्छे से हैंगर में लगाना बताएंगे, जिससे आपके अलमारी में बहुत ही ज़्यादा स्पेस बचेंगे और कम ही स्पेस में यह साड़ियाँ आपकी रखी जाएंगी। तो दोस्तों, हम साड़ी को सबसे पहले फोल्ड कर लेंगे, जैसे आप नॉर्मल फोल्ड करते हैं। उसके बाद हमें करना क्या होगा, इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे, यानी कि एक तरफ बड़ा और एक तरफ छोटा। और उसके बाद हमें करना क्या है, हैंगर में हम इस टाइप से लगा देंगे। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से। और उसके बाद अब ये जो पार्ट है इसे हम ऐसे उठाएंगे और हैंगर में डाल देंगे। इस तरीके से आप यदि हैंग करेंगे तो ये साड़ी आपका बिल्कुल नहीं गिरेगा, आप बिल्कुल कम जगहों में बहुत सारी साड़ियाँ रख पाएंगे। ये देखिए दोस्तों, अब बहुत ही कम जगह में ये साड़ियाँ रखी जाएंगी। आप हैंगर में लगा करके रख देंगे अलमारी में तो ये बहुत ही कम जगह लेंगी। इस तरीके से आप अपने साड़ी को हैंगर में लगा दीजिए और ऐसे अपने साड़ी को रखिए। इससे आपकी साड़ी का फोल्ड भी नहीं ख़राब होगा और आपके अलमारी का जगह भी कम लेगा। यदि आप खुला रखेंगे तो बहुत सारा जगह लेगा। आजकल के फैशन में तो ज़्यादा साड़ियाँ होती हैं, पहले लोग बहुत कम साड़ियाँ रखते थे, मिलता ही नहीं था, रखते क्या थे। अब आजकल एक एक लोगों के लिए बहुत सारा कपड़ा होता है, तो कपड़े को कम जगह में रखना पड़ता है, तो उसे भूसा जैसे तो भर नहीं सकते, ऐसे डायरेक्ट डाल दें, उसे फोल्ड करना होगा। भूसा जैसे रख देंगे, कोई देखेगा बोलेगा ये तो फूहर है, एकदम सही से कपड़ा रखना तक भी नहीं आता है। तो इसलिए आपको ऑर्गेनाइज करके कपड़े को रखना है, इस तरीके से अच्छे से फोल्ड करके रखना है, जिससे कम जगह में और कम स्पेस, कम जगह में बहुत सारे कपड़े आप रख पाएँ। इसके लिए आपको कोई भी ऑर्गेनाइज़र नहीं लेना है, आप बिल्कुल फ्री में इसे आसानी से रख पाएंगे। तो इस तरीके से आपको रखना है। इससे आपकी अलमारी जो होगी वो देखने में बहुत ही अच्छी लगेगी। और इसके साथ में ब्लाउज भी यदि आपको रखना है तो ऐसे नहीं हैंगर में डालना है, सबसे पहले ऐसे उल्टा कर लेना और फिर इस तरीके से इसे फोल्ड कर लेना है ऐसे। फिर उसके बाद इस उसमें इस उसके बाद फिर इस हैंगर में इसे लगा दीजिए। इससे आपका ब्लाउज भी साथ ही साथ लगा रहेगा। अब आप इसे वहाँ अपने अलमारी में टांग दीजिए और कम जगह में ये साड़ियाँ रख कर के तैयार हो जाएंगी। तो दोस्तों, यह टिप्स कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे इस चैनल की अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care, bye bye.